प्यार आपका आपके वश में नहीं। दिल इस बार ऐसा टूटा है कि आप उम्मीद नहीं कि यह फिर से जुड़ेगा। अद्भुत है ये संसार। प्यार से हमें ऐसा लगता है कि हमें जीवन मिल गया, जीवन जीने की इच्छा बढ़ जाती है। बहुत सारे कारण जुड़ने लगते हैं हमारे जीवन में जब कोई एक सच्चा प्यार करने वाला हमारे जीवन में आ जाता है। ठीक विपरीत जब वह हमारे जीवन से जाने लगता है, जाने की दस्तक देने लगता है, सारी खुशियां, सारी हमारे आसपास की चीजें हमें बेमानी नजर आने लगती हैं, बेकार नजर आने लगती है। हमें नहीं चाहिए ये खुशियां, हमें कुछ नहीं चाहिए, हमें चाहिए तो बस उस साथी का साथ, मेरे प्यार का प्यार। है ना दोस्तों? समस्या तब होती है जब दिल हमारा टूटता है, हम आंख बंद करके जिस पर सबसे ज्यादा भरोसा करते हैं, अब उधर से जब हमें साथ ना मिले या साथ ना मिलने का संकेत प्राप्त होने लगता है, तब दिल पर क्या गुजरती है वह केवल और केवल आपका हृदय समझता है। और जानते हैं परमात्मा की शक्ति, और थोड़ा सा जानती हूं मैं। हाँ, मैं माध्यम हूं, मैं कोशिश करती हूं एक भी घर टूटने नहीं दूंगी। ये वो प्लेटफॉर्म है जहां बहुत वर्षों से इसी पर रिसर्च किया जा रहा है कि क्यों दिल टूटता है, क्या कारण है कि प्रेम में विच्छेद आ जाता है। मेरे अथक प्रयास का सफलता आपका स्नेह के रूप में मुझे प्राप्त हो रहा है। ये अनेक अनेक धन्यवाद के जो संदेश आप मुझे भेज रहे हैं, मैं प्रसन्न हो जाती हूँ, मैं मैं अपार, मैं पूर्ण हो जाती हूँ आपके धन्यवाद को सुनकर। सबसे पहले जान लीजिए मैं कौन हूँ। नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ khushbu सिंह। बहुत स्वागत, बहुत अभिनंदन करती हूँ आप सबका jyotish gyaan चैनल पर। jyotish gyaan कोई यूट्यूब चैनल नहीं है, यह माध्यम है जिससे जुड़ती हूँ मैं आपसे, आप मुझसे। पढ़ती हूँ हाथ की रेखाएं, पढ़ती हूँ जन्म कुंडली, पढ़ती हूँ मस्तिष्क की रेखाएं। कुछ आप ना कहें तो पढ़ लेती हूँ आपका चेहरा। कर्म है, कृपा है ऊपर वाले की, प्रेम है आप सबका। यूं ही सहयोग करते रहिए। मित्रों, आप जब आंख बंद करके किसी पर भरोसा करते हैं और उधर से हमें ये वादा मिलता है कि वह भी हम पर भरोसा करता है और हम साथ में जीवन जिएंगे, एक स्वप्न देखते हैं जीवन साथी के साथ अपने संपूर्ण खूबसूरत जीवन को जीने का, तब तक सब कुछ ठीक चल रहा होता है। उसके बाद कम होने लगती है आपकी आकर्षण क्षमता। वो जो दिन रात चक्कर काटता था आपके, अब कम दिलचस्पी दिखा रहा है आप में। वो जो हर वक्त आपकी तारीफ करता था, अब आपकी बातों में उसे कमी नजर आ रही है। आप कुछ कहते हैं उसे गुस्सा आता है, आप कुछ कहते हैं तो वो कहता है चुप रहो ना, कितना बोलती हो, इतना मत बोलो, मेरे सामने से जाओ, हटो मैं टीवी देख रहा हूँ, यहाँ से जाओ। जैसे आप कुछ बताना चाहती हो वो कहता मेरे पास समय नहीं है तुम्हारी बेकार की बातें सुनने की। इन सब बातों का यह संकेत है कि आपका आकर्षण कम हो रहा है। उसके हृदय पर जो राज आप करती थी अब आपका जादू कम हो रहा है। क्या अब कुछ नहीं किया जा सकता? क्या अब मेरे प्यार की हार हो जाएगी? क्या इस संबंध में अब विच्छेद आ जाएगा? नहीं मेरी बहनों, नहीं मेरे भाइयों। कभी कभी लड़कों के साथ ऐसा होता है कि कोई लड़की उसकी दीवानी है, उसका चक्कर काटती है, बिल्कुल उससे शादी का वादा की है, या खुद ही उसकी पत्नी है जो दिन रात उससे प्रेम करती है। अब लड़के का आकर्षण कम होता जा रहा है और लड़की उसमें दिलचस्पी नहीं दिखा रही। पत्नी आपकी अब किसी तरह इस रिश्ते को निभा रही है, आपको ऐसा लग रहा है कि वो अपना मन लगाने के लिए कहीं और भी अपना मन लगा रही है, किंतु वह आपको अपना वक्त नहीं दे रही। तभी यह उपाय अद्भुत रूप से कार्य करेगा। चमत्कारिक है यह प्रयोग, बड़े रिसर्च के साथ, बड़े समझ कर इस इसे बनाया गया है। हर राशि के लिए, हर राशि के लिए, हर मूलांक वाले लोगों के लिए यह एक सामान्य उपाय बता रही हूं आज। सौ प्रतिशत कार्य करेगा। इसमें बारह राशियां होती है, उसमें आपकी स्वयं की एक राशि है, उसे हटा दीजिए। इस बार जादू दूसरों पर करना है। ग्यारह अंक का अद्भुत महत्व है jyotish shastra में, और अद्भुत महत्व है नींबू का। सत्तर प्रतिशत जल के साथ नींबू स्वयं पृथ्वी को सूचक करता है। और आज इस प्रयोग में आपको लेना है एक नींबू। शयन कक्ष की बात करूंगी, बेडरूम की बात करूंगी। प्यार मोहब्बत प्रारंभ होता है और समाप्त बेडरूम पर ही होता है। चाहे प्रेम हो, शादी हो, रिलेशनशिप हो, लव लाइफ हो, शयन कक्ष का इसमें बहुत बड़ा योगदान होता है। तो आज यह उपाय आपको बेडरूम में, शयन कक्ष में ही करनी है। और मेरी बहनों, क्या चमत्कारिक प्रयोग है, क्या अद्भुत उपाय है, मैं क्या बताऊं आपको। आपको लेना है एक नींबू, बहुत छोटे साइज का, बिल्कुल छोटे साइज का, बड़ा नहीं लेना इस बार, लेकिन नींबू हरा ना हो, नींबू बिल्कुल पीला हो। हर रंग किसी न किसी प्लैनेट्स को अपनी ओर आकर्षित करता है। इस बार हम पीले नींबू का प्रयोग करेंगे और साथ में एक बड़ी सुई या कुरूसिया धागा, कुरूसिया जिसे कहते हैं, जिस धागे की बुनाई होती है, बड़ी सी सुई होती है, आगे मुंह ऐसा टेढ़ा सा होता है, हम उसे लेंगे मंगल के लिए। जंग लगी हुई अगर सुई या जंग लगी हुई अगर कुरूसिया आपको मिल जाती है तो सर्वोत्तम। आपको बस एक नींबू और एक मोटी सुई या कुरूसिया ले लेना है। दिन कौन सा हो, केवल और केवल दिन शुक्रवार हो।
आप स्नान करें प्रातः, दिन भर तैयार रहें, अच्छे से खुश रहें, सबको भोजन करवाएं, जैसे अपने दिनचर्या बिताते हैं वैसे बिताएं। यदि पति और पत्नी झगड़ा कर रहे हैं और एक ही घर में रह रहे हैं तब तो यह उपाय महज तीन घंटे के अंदर कार्य करेगा। लेकिन यदि आप मायके में रह रही हैं, पति नहीं आता है आपको लेने के लिए, आप बड़े वर्षों से अकेले रह रही हैं, तभी यह उपाय कार्य करेगा। आप अपने बेडरूम में जहां आप सोती हैं, ध्यान रहे आज की रात आपके साथ कोई और ना सोए। यदि आप अपने मायके में हैं और आपकी बहन, आपका आपके घर का कोई बच्चा आपके साथ सोता है, तो जिस रात्रि यह प्रयोग करें उस रात्रि आप किसी को लेकर ना सोए, बेड पर अकेले सोएं। और यदि पति और पत्नी दोनों साथ रहते हैं, सिर्फ झगड़े बहुत ज्यादा बढ़ रहे हैं, आकर्षण कम हो रहा है, तब तो वो दोनों शयन कक्ष में उस बेड पर आराम से रात को सोए जिस बेड के साथ करना है यह आपको क्रिया। भोजन बिल्कुल करना है, कोई पूजा पाठ से इसका कोई रिश्ता नहीं है, इसीलिए कोई कपड़े नहीं बदलने हैं। सिर्फ ब्लैक कपड़े को छोड़कर जो रंग की साड़ी आप पहनी है, जो रंग के शर्ट आप पहने मेरे भाइयों, आप वस्त्र पहने, भोजन कर ले, मन प्रसन्न रहे, पानी पी ले। बिल्कुल जब शयन कक्ष में आप सोने के लिए चले जाते हैं, घर में सभी लोग सोने के लिए चले गए, आप कोई कार्य आपका शेष ना रह गया हो, तब अपने घर का, अपने कमरे का दरवाजा बंद कर दें, बिस्तर पर बैठ जाएं। पूर्व या उत्तर की दिशा में आपका चेहरा हो। थोड़ी देर अपने इष्ट को जप लें। जब हम गहरी लंबी सांस लेते हैं, अपने इष्ट को जपते हैं, हमारा मन वैसे भी बहुत शांत हो जाता है, हम वैसे भी प्रसन्न हो जाते हैं। नींबू को ऐसे बाएं हाथ में पकड़ा आपने और ग्यारह छेद करने हैं उस कुरुसिया से नींबू को जगह जगह, बिल्कुल ग्यारह छेद करने हैं उसमें, बिल्कुल कुरुस को इधर से उधर तक निकाल देना। सुई जो है उसको इस पार से नींबू के, मैंने कहा ना छोटे साइज का नींबू ले, उस पार तक निकाल दें। जब आप कुरुसिया या सुई को नींबू में चुभोते हैं तब आपको एक मंत्र बोलना है, ओम मम हृदय वश वश कुरु स्वाहा। मैं मंत्र डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दूंगी, हो सके तो स्क्रीन पर भी आएगा। यह मंत्र बोलकर ग्यारह बार इस मंत्र को भी बोलना और ग्यारह दफा आपको नींबू में सुई चुभोनी है। ध्यान दीजिए, नींबू शुक्र है, सुई मंगल है। ये दोनों सबसे ज्यादा कारक ग्रह होते हैं झगड़े का और रिश्तों को, आकर्षण को कम करने का। यदि शुक्र आपका मजबूत हो जाता है तब तो आप जो बोलेंगे, कहती है ना कोई पत्नी, मैं दिन बोलूं तो मेरा पति दिन बोलता है और मैं रात बोलूं तो रात बोलता है, अर्थात उसका शुक्र बहुत मजबूत है उस लड़की का। कुछ लड़की कहती है वो सबकी सुनता है, अपनी बहन, अपनी माँ, पूरी दुनिया का सुनता है, केवल मेरा नहीं सुनता है, अर्थात आपका शुक्र, आपका अट्रैक्शन पावर कम हो रहा है।
नींबू में ग्यारह छेद किए आपने। इस नींबू को अपने पलंग के ठीक नीचे, अपने बेड के ठीक नीचे जमीन पर रख दे, जहां आप सोती हैं। आपका आकर्षण बढ़ाना, जहां आप सोती हैं उसके ठीक नीचे किसी भी भाग में जमीन पर रख दे। पूरी रात्रि इस पर चैन से सोएं। सोएं आप अपने बेड पर, नींबू आपके बेड के नीचे है। अगली सुबह जब आप जागें तो ध्यान दीजिए, इस नींबू को आप झुककर निकालिए और उस पर अपना दाहिना पांव रखिए। आप जमीन पर पांव मत रख दीजिएगा, आप बेड के नीचे से नींबू निकालिए और उस पर अपना दाहिना पांव रखकर ही आप जमीन पर कदम रखें अगली सुबह शनिवार के दिन। गहरी लंबी सांस लीजिए। ये आपका विश्वास है कि आपको सफलता मिल रही है। आप जो कहते हैं कि हमने आपका दीदी उपाय किया और छह घंटे के अंदर हमें उसका कॉल आया, अब उसका व्यवहार धीरे धीरे कोमल हो रहा है। उपाय तभी कार्य करता है जब आप विश्वास के साथ करती हैं। तो ये आपका विश्वास है। जब नींबू पर आपने कदम रखा उस क्षण महसूस कीजिए कि आपका शुक्र कितना मजबूत हो रहा है। अब हर हाल में वह आपकी बात मानेगा, हर हाल में वो आपको प्यार करेगा, और नहीं लेकर जा रहा है तो वह जरूर आएगा और मुझे सम्मान के साथ मेरे ससुराल लेकर जाएगा। इस नींबू को उठाकर आपको जोर से ऐसे पीछे फेंकना है, छत पर जाकर फेंक दीजिए, आंगन में जाकर फेंक दीजिए, जहां गिरे गिरे रहने दीजिए। कहते हैं ना, हमने फेंक दिया उसे, यानी जो हमारी नकारात्मक चीजें थी, आप छत पर जाकर जिधर सूना है, जिधर कोई नहीं रहता, आप उधर फेंक सकते हैं अपने सर के ऊपर से। इवन आप आंगन में अगर फूल पौधा लगा रखे हैं तो आंगन में भी आप फूल पौधे की तरफ पीछे से फेंक दीजिए, वो कहाँ गिरता है, कहाँ जाके अटकता है, आपको कोई मतलब नहीं। आप पुनः इसे टच नहीं करेंगे, वो आपके लिए कुछ नहीं रहा, फेंक दिया आपने प्रयोग करके। घर आपका बहुत छोटा है, ना आंगन है ना छत है, तो आप चौराहे पर जाकर अपने सर से पीछे फेंक दीजिए, वो कहाँ गिरा, उसका क्या हुआ, उसके बाद आपको कोई मतलब नहीं। आप अपने घर आ जाइए, विश्वास रखिए, ये अद्भुत आकर्षण को बढ़ाने के लिए अद्भुत vashikaran है नींबू का। यह मंत्र कहकर जो आपने मंगल और शुक्र को जोड़ने की कोशिश की है, यह जीवन को जोड़कर आपका रख देगा। जरूर करें ये छोटा सा pati vashikaran और अपना अनुभव मेरे कमेंट सेक्शन में अवश्य साझा करें। बस दोस्तों, आज के लिए इतना ही। रखिए अपना ख्याल, रखिए अपनों का ख्याल। बहुत बहुत धन्यवाद।